Hello friends, welcome to my channel study for you. So guys, आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं जो आपका SSC CHSL की जो न्यू वैकेंसी आई है उसके प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस पेपर को जो है इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो जो भी इसका फॉर्म भरे हैं या भरने वाले हैं तो वो इस वीडियो को जो है लास्ट तक ज़रूर देखेगा, क्योंकि आपको एक आइडिया हो जाएगा कि सीएचएसएल के एग्ज़ाम में जो है किस प्रकार से प्रश्न पूछे जाते हैं, उसी अकॉर्डिंग से जो आप अपनी तैयारी को शुरू कर सकते हैं। तो वीडियो को जो है लास्ट तक जरूर देखिएगा। और आपसे रिक्वेस्ट करता हूं, अभी तक आपने मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो SSC CHSL की तैयारी करने के लिए जो है मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। और बगल में ही आपको एक बेल आइकन यानी घंटे का निशान भी दिख रहा होगा, तो आप उसे भी जो ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज का जो आपका पहला क्वेश्चन है दोस्तों कि मैसूर साम्राज्य और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच जो है ये दूसरा एंग्लो मैसूर युद्ध जो है ये कब लड़ा गया था। तो देखिए ये जो दूसरा एंग्लो मैसूर युद्ध जो है ये आपका 1780 से सत्रह सौ चौरासी के मध्य जो है ये लड़ा गया था, ठीक है। तो और ये किसके बीच लड़ा गया था, तो ये भी आपको याद रखना है कि मैसूर साम्राज्य और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के मध्य जो है ये युद्ध लड़ा गया था। आपको बता दें दोस्तों कि टोटल जो है आपके चार एंग्लो मैसूर युद्ध जो है वो लड़े गए हैं, ठीक है। प्रथम युद्ध जो आपका लड़ा गया था वो सत्रह सौ सड़सठ से आपका जो है सत्रह सौ उनहत्तर तक जो है लड़ा गया था, ठीक है। किनके मध्य लड़ा गया था, तो ये भी आपको याद रखना है कि ईस्ट इंडिया कंपनी और सुल्तान हैदर अली के मध्य जो है आपका प्रथम एंग्लो युद्ध लड़ा गया था, ठीक है। और कब लड़ा गया था, तो मैं आपको बता दिया हूँ कि सत्रह सौ सड़सठ से लेकर जो है सत्रह सौ उनहत्तर तक जो आपका लड़ा गया था, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है। और किस कारण से जो है ये युद्ध लड़ा गया था, तो ये भी आपको याद रखना है कि मद्रास में अंग्रेज़ों की आक्रमण नीतियों के कारण जो है ये युद्ध लड़ा गया था। और थर्ड युद्ध की बात कर ले कि तीसरा एंग्लो मैसूर युद्ध जो ये कब लड़ा गया था, तो ये भी आपको याद रखना है कि तीसरा जो एंग्लो मैसूर युद्ध है ये 1790 से लेकर जो है बिरानवे के मध्य लड़ा गया था। और एक आपका जो है चौथा मैसूर युद्ध जो ये कब लड़ा गया था, तो ये सत्रह सौ अंठानवे से जो है निन्यानवे के मध्य जो है ये लड़ा गया था। तो ये सारे फैक्ट जो आपको याद रखना है, क्योंकि यहाँ से भी जो आपके क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है दोस्तों कि सैला नृत्य की उत्पत्ति जो है ये किस राज्य में हुई थी, ठीक है। तो देखिए ये जो सैला नृत्य की उत्पत्ति यानी सैला नृत्य जो है ये किस राज्य का उत्सव है, तो ये छत्तीसगढ़ राज्य का उत्सव है, ठीक है। तो छत्तीसगढ़ जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। और आपको ये बता दें दोस्तों कि ये जो सैला नृत्य है ये आपका कृषि जीवन से संबंधित नृत्य है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि नृत्य फसल कटाई की ऋतु के बाद जो है लड़कों द्वारा जो ये प्रदर्शित किया जाता है। तो मैं आपको बता दूं कि ये जो सैला नृत्य है ये आपका कृषि जीवन से संबंधित नृत्य है, ठीक है। और इस नृत्य में जो आपके केवल जो है पुरुष ही भाग लेते हैं, ठीक है, महिलाओं जो है इस नृत्य में भाग नहीं लेती है। तो यदि क्वेश्चंस पूछा जाए कि कौन सा ऐसा नृत्य है जिसमें जो है पुरुष भाग लेते हैं सिर्फ, ठीक है, तो सैला नृत्य फिर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर दोस्तों कि निम्नलिखित में से जो है किसने लिंक्ड कैपेसिटर का वर्णन करने के लिए जो है बैटरी शब्द गढ़ा था, ठीक है। तो देखिए आपका जो बैटरी शब्द जो गढ़े थे ये बेंजामिन फ्रैंकलिन के द्वारा जो है गढ़ा गया था। तो बेंजामिन फ्रैंकलिन जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे दोस्तों कि एमएस ऑफिस सॉफ्टवेयर में जो है किसी भी लाइन या टेक्स्ट पेज के बीच में लाने के लिए जो है किस शॉर्टकट की का उपयोग किया जाता है। तो देखिए बीच में लाने के लिए जो शॉर्टकट की का उपयोग किया जाता है ये C T R L plus E का जो उपयोग किया जाता है। तो C T R L plus E जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। और बात कर ले ये तो बीच का हो गया, यदि अगर आपको राइट अलाइन करने के लिए जो कौन सा की का उपयोग किया जाता है तो ये भी आपको याद रखना है कि राइट अलाइन करने के लिए जो है C T R L plus R का जो उपयोग किया जाता है और लेफ्ट में जो आपका C T R L plus L जो है वो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे दोस्तों कि भारत के वित्त आयोग के जो है पंद्रहवें अध्यक्ष कौन है। तो देखिए भारत के वित्त आयोग के जो पंद्रहवें अध्यक्ष हैं वो एन के सिंह है। तो एन के सिंह जो है आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब इसके फैक्ट के बारे में मैं आपको बता दूं दोस्तों कि वित्त आयोग का जो कार्यकाल होता है वो पाँच वर्षों का होता है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है कि वित्त आयोग का कार्यकाल जो है कितने वर्षों का होता है, तो पाँच वर्षों का होता है, ठीक है। और ये जो पंद्रहवें अध्यक्ष बने हैं एन के सिंह, इनका जो कार्यकाल है वो 2020 से लेकर जो है 2025 तक रहने वाला है। तो ये भी आपको याद रखना है। और यहाँ से एक क्वेश्चन और आपका पूछा जाता है दोस्तों कि भारत के जो वित्त आयोग के चौदहवें अध्यक्ष कौन थे, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है कि चौदहवें जो अध्यक्ष थे वो डॉक्टर वाई बी रेड्डी थे, ठीक है। ये जो डॉक्टर वाई बी रेड्डी हैं ये जो है चौदहवें अध्यक्ष थे, ठीक है। और वित्त आयोग का जो वर्णन है कौन से अनुच्छेद में किया गया, तो ये भी आपको याद रखना है कि वित्त आयोग का जो वर्णन है वो अनुच्छेद 280 का एक में किया गया है, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है। और इनकी जो नियुक्ति है, वित्त आयोग की जो नियुक्ति है वो किसके द्वारा किया जाता है, तो ये जो है राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है। तो ये भी आपको याद रखना है। और प्रथम वित्त आयोग कौन थे, तो ये भी आपको याद रखना है कि प्रथम वित्त आयोग जो थे वो केसी नियोगी थे, ठीक है। इनका नाम आपको याद रखना है कि प्रथम वित्त आयोग का नाम क्या है, तो केसी नियोगी फिर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर दोस्तों कि क्लोरोफ्लोरोकार्बन जैसे कृत्रिम रसायनों को किस पर्यावरणीय परिघटना से संबंध किया गया है। तो देखिए ये जो क्लोरोफ्लोरोकार्बन जिसको सी एफ सी एस बोलते हैं, ठीक है, english में, इसमें जो कृत्रिम रसायनों को जो पर्यावरणीय परिघटना का संबंध किया गया है ये ओजोन के क्रमिक हाउस से जो है इसे संबंध किया गया है। तो ओजोन जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे है दोस्तों कि निम्नलिखित में से जो है कौन सा अनुच्छेद जो है शिक्षा के मौलिक अधिकार के रूप में जो है छः से चौदह वर्ष कि आयु वाले सॉरी आयु वर्ग वाले सभी बच्चों के लिए मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा जो है प्रदान करना सुनिश्चित करता है। तो ये जो आपका शिक्षा का अधिकार जो ये प्रदान करता है, ये आपका अनुच्छेद 21 में इस प्रदान करता है। तो अनुच्छेद 21 जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। और देखिए यहाँ से एक क्वेश्चन आपका और भी पूछा जाता है दोस्तों कि शिक्षा के अधिकार को जो है कौन से संविधान संशोधन के तहत जोड़ा गया था, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है कि शिक्षा के अधिकार को जो है आपका छियासीवां जो संविधान संशोधन हुआ था जो कि आपका 2002 में किया गया था, ठीक है। तो छियासीवें संविधान संशोधन के तहत जो है शिक्षा के अधिकार को जोड़ा गया था, तो ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे दोस्तों कि इनमें से कौन सा एक जो है ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है, ठीक है। तो देखिए आपका जो लाइनक्स है, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस है और यूनिक्स जो है, ये सब जो है आपका ऑपरेटिंग सिस्टम है। इसके अलावा आपका ऑप्शन में दिया हुआ था एसक्यूएल, ठीक है, जिसका फुल फॉर्म होता है स्ट्रक्चर्ड क्वेरी लैंग्वेज, ठीक है। इसका फुल फॉर्म आपको याद रखना है स्ट्रक्चर्ड क्वेरी लैंग्वेज, ये जो ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है। तो ऑप्शन वन जो है आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है दोस्तों कि हड़प्पा सभ्यता की खोज जो है सर्वप्रथम किस वर्ष में हुई थी। तो देखिए ये जो हड़प्पा सभ्यता की खोज की गई थी ये आपका 1921 ईस्वी में किया गया था। तो 1921 जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। और आपको ये भी याद रखना है दोस्तों कि हड़प्पा सभ्यता की जो खोज है सर्वप्रथम किसने किया था, तो ये दयाराम साहनी के द्वारा किया गया था। इनका नाम आपको याद रखना है किसके द्वारा किया गया था, तो दयाराम साहनी के द्वारा जो है 1921 ईस्वी में जो है हड़प्पा सभ्यता की खोज की गई थी, ठीक है। और यहाँ से एक क्वेश्चन और आपका बनता है दोस्तों कि मोहनजोदाड़ो की जो खोज है वो किसने किया था, तो ये भी आपको याद रखना है कि मोहनजोदाड़ो की जो खोज किए थे ये राखल दास बनर्जी के द्वारा जो है किया गया था, ठीक है। और कब किया गया था, तो 1922 ईस्वी में किया गया था। तो ये भी आपको याद रखना है। और ये भी याद रखना है कि हड़प्पा जो है ये किस नदी के तट पर स्थित है, तो ये रावी नदी के तट पर स्थित है, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है दोस्तों कि वायुमंडल की किस परत के ऊपर जो है वायुमंडल यानी एक्सोस्फीयर है। तो देखिए एक्सोस्फीयर जो है ये आपका तापमंडल के ऊपर है, ठीक है। तो तापमंडल जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे दोस्तों कि निम्नलिखित में से जो है किस मंत्रालय द्वारा जो है अंगीकार और ई कोर्स नाम के जो है दो अभियान शुरू किए गए हैं। तो देखिए ये जो आपका अंगीकार और ई कोर्स जो दो अभियान शुरू किए गए हैं ये आपका ministry of housing and urban affairs के द्वारा यानी आवासन और शहरी कार्य मंत्रालय के द्वारा जो है ये अभियान शुरू किया गया है। तो ऑप्शन वन जो है आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा।
आपको बता दें दोस्तों कि ये जो अंगीकार अभियान है ये आपका आवास योजना से जुड़ी हुई पहल है, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर दोस्तों कि निम्नलिखित में से जो वो कौन प्रतिष्ठित व्यक्ति हैं जिन्हें वर्ष 2019 में जो है माननीय राष्ट्रपति के द्वारा जो है भारत रत्न से सम्मानित नहीं किया गया है। तो देखिए 2019 में जो है तीन व्यक्तियों को भारत रत्न दिया गया था, ठीक है। कौन कौन से तीन व्यक्ति हैं? नानाजी देशमुख, प्रणब मुखर्जी और भूपेंद्र हजारिका। ये तीन व्यक्तियों को जो है भारत रत्न से पुरस्कार से सम्मानित किया गया था 2019 में। लेकिन ये जो सचिन तेंदुलकर थे इन्हें जो है भारत रत्न से सम्मानित नहीं किया गया था 2019 में, ठीक है। आपको ये कमेंट बॉक्स में जवाब देना है दोस्तों कि सचिन तेंदुलकर को जो है कब भारत रत्न से जो है सम्मानित किया गया था, तो ये जो आपको कमेंट बॉक्स में ज़रूर जवाब देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे है दोस्तों कि जनवरी 2020 को जो है भारत ओमान द्विपक्षीय नौसेना अभ्यास नसीम अल बहर में भाग लेने के लिए जो है ओमान के कितने जहाज़ को जो है गोवा पहुँचे थे, ठीक है। तो देखिए ओमान के तरफ से जो जहाज़ पहुँचे थे गोवा में वो आपके दो जहाज़ पहुँचे थे, ठीक है। और दोनों जहाज़ का नाम आपको याद रखना है कि ओमान की तरफ से जो है दो जहाज़ का नाम क्या था, तो एक तो आपका जहाज़ का जो नाम था वो आर एन ओ भी अल रसीक था, ठीक है। पहला जहाज़ का जो नाम हो गया वो आपका आर एन ओ बी अल रसीक हो गया और दूसरे जहाज़ का जो नाम हो गया वो आर एन ओ बी कसाब हो गया, ठीक है। और ये जो आपका ये जो द्विपक्षीय नौसेना अभ्यास हुआ था ये कौन सा संस्करण था, तो ये भी आपको याद रखना है कि ये जो था बारहवां संस्करण था, ठीक है। और भारत की तरफ से भी जो है आपके दो जहाज़ भेजे गए थे, ठीक है। उसका जो नाम था, पहला का नाम था ब्यास जहाज़, ठीक है, और दूसरा का जो नाम था वो सुभद्रा नाम था, ठीक है। तो ये भारत का जहाज़ का भी नाम आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे दोस्तों कि मोटर वाहन संशोधन विधेयक 2019 के अनुसार जो है हिट एंड रन केस में अगर पीड़ित की मृत्यु हो जाती है तो प्रस्तावित न्यूनतम मुआवजा कितना होता है, ठीक है। तो देखिए आपको हिट एंड रन केस में अगर पीड़ित की मृत्यु हो जाती है तो उनके परिजनों को जो है दो लाख से अधिक मुआवजा दिया जाएगा। तो ऑप्शन ए जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे दोस्तों कि 10 से 22 जनवरी 2020 के दौरान खेलो इंडिया यूथ गेम्स कहाँ आयोजित किए गए थे? तो देखिए आपका 2020 में जो खेलो इंडिया यूथ गेम्स हुआ था ये आपका गुवाहाटी असम में किया गया था। तो गुवाहाटी जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। बात कर ले 2020 में जो प्रथम स्थान पे कौन रहा था, तो ये भी आपको याद रखना है, प्रथम स्थान पे जो रहा था वो आपका महाराष्ट्र राज्य रहा था, ठीक है। इन्होंने जो है दो सौ छप्पन मेडल जीते थे, तो ये आपको याद रखना है। सेकंड स्थान पे जो रहा था वो हरियाणा रहा था और थर्ड स्थान पे जो रहा था वो आपका दिल्ली रहा था, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है। और 2019 का जो खेलो इंडिया यूथ गेम्स हुआ था ये कहाँ पर हुआ था? तो 2019 का जो हुआ था ये आपका पुणे महाराष्ट्र में आयोजित किया गया था, तो ये भी आपको याद रखना है। और 2018 जो था ये आपका प्रथम संस्करण था, ठीक है। खेलो इंडिया यूथ गेम्स का जो प्रथम संस्करण था वो 2018 था, जो कि आपका दिल्ली में आयोजित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे दोस्तों कि वे पांच समूह कौन से हैं जिनमें जो आपके पादपों यानी पौधे को विभाजित किया गया है। तो देखिए आपके जो पांच समूह हैं जिनमें पौधों को विभाजित किया गया है, एक तो आपका थैलोफाइट्स हो गया, बायोफाइट्स हो गया, टेरोडोफाइट्स हो गया, जिम्नोस्पर्म हो गया और एंजियोस्पर्म हो गया। तो ये जो है पांच समूह हैं, तो ऑप्शन थ्री आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे था दोस्तों कि लाइपेज नामक एंजाइम जो है शरीर के किस अंग द्वारा बनाया जाता है। तो देखिए ये जो लाइपेज नामक एंजाइम होता है ये शरीर के अग्नाशय अंग द्वारा बनाया जाता है, तो अग्नाशय जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे दोस्तों कि भूपेन हजारिका सेतु यानी भूपेन हजारिका पुल, जिसे जो है ढोला सदिया पुल भी कहा जाता है, ये असम और किस राज्य को जो है जोड़ता है। तो देखिए ये जो आपका ढोला सदिया पुल है ये असम और अरुणाचल प्रदेश राज्य को जोड़ता है, तो अरुणाचल प्रदेश आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। आपको ये भी याद रखना है दोस्तों कि भारत का जो सबसे लंबा पुल है वो कौन है, तो ये ढोला सदिया पुल है, ठीक है। आ, अगर एग्जाम में आपसे पूछा जाए कि भारत का सबसे लंबा पुल कौन सा है, तो ये ढोला सदिया पुल है, जिसकी लंबाई कितनी है, तो 9.15 किलोमीटर है, ठीक है। और इसका उद्घाटन जो है कब किया गया था, तो ये भी आपको याद रखना है कि ढोला सदिया पुल का जो उद्घाटन है ये आपका 26 मई 2017 में किया गया था, ठीक है। और किसके द्वारा किया गया था, तो ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा किया गया था, तो ये फैक्ट भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे दोस्तों कि निम्नलिखित में से जो है कौन सी तरंगे यानी किरणें जो है उच्चतम आवृत्ति वाली विद्युत चुम्बकीय तरंगे किरणें हैं, ठीक है। तो आपका जो उच्चतम आवृत्ति वाला जो विद्युत चुम्बकीय तरंगे होता है वो आपका गामा किरण होता है, तो गामा किरण जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए आवृत्ति को जो आयो आ, सॉरी आरोही क्रम क्या होता है, तो ये भी आपको याद रखना है कि सबसे कम जो आवृत्ति होता है किरण का वो आपका रेडियो वेव्स का होता है, ठीक है। तो मैं आपको सारा कुछ समझा दूं कि रेडियो वेव्स का जो है सबसे कम आवृत्ति होता है, उसके बाद जो कौन आता है आपका माइक्रोवेव्स आता है, ठीक है। माइक्रोवेव्स के बाद आपका क्या आता है, तो इंफ्रारेड आता है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। उसके बाद जो है किसका आता है, विजिबल लाइट का आता है। उसके बाद आपका किसका आता है, तो यूवी, जिसको आप अल्ट्रा वायलेट रेड भी बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद आपका किसका आता है, तो एक्सरे का आता है। उसके बाद जो आपका गामा रे का आता है, जिस जो कि आपका सबसे ज़्यादा आवृत्ति किसका होता है, तो गामा रे का होता है। तो गामा रे जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। और सबसे कम अगर आवृत्ति पूछा जाए तो फिर आपका रेडियो वेव्स जो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट आपका यहाँ पे दोस्तों कि भारत के किस राज्य में जो है बोमाड़ी ला दर्रा जो स्थित है? तो ये जो बोमाड़ी ला दर्रा है ये आपका अरुणाचल प्रदेश राज्य में स्थित है। तो ऑप्शन टू जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे दोस्तों कि प्रत्येक वर्ष मनाए जाने वाले प्रसिद्ध गौरा गौरी सॉरी गौरा गौरी पूजा का आनंद लेने के लिए जो है आप किस राज्य में जाएंगे? तो देखिए ये जो गौरी गौरा पूजा जो है ये आपका छत्तीसगढ़ राज्य में मनाया जाता है। तो छत्तीसगढ़ जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे दोस्तों कि द्रोणाचार्य पुरस्कार जो है ये किस वर्ष आरंभ किया गया था? तो देखिए ये जो द्रोणाचार्य पुरस्कार है ये आपका उन्नीस सौ पचासी ईस्वी में जो है प्रारंभ किया गया था। तो उन्नीस सौ पचासी जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए ये जो द्रोणाचार्य अवार्ड है ये खेलों में उत्कृष्ट कोचों के लिए जो ये अवार्ड दिया जाता है। तो ये आपको याद रखना है कि द्रोणाचार्य पुरस्कार जो ये किसे दिया जाता है? तो खेलों में उत्कृष्ट कोचों को जो है ये अवार्ड दिया जाता है, ठीक है। और इसमें जो नगद पुरस्कार दिया जाता है वो कितना दिया जाता है? तो पाँच लाख रुपए जो है वो नगद पुरस्कार दिया जाता है। तो ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे दोस्तों कि भारत में जो है सबसे ठंडा स्थान कौन सा है? तो देखिए आपका भारत में जो सबसे ठंडा स्थान है वो द्रास है। तो द्रास जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। और ये जो द्रास है दोस्तों ये जम्मू कश्मीर के कारगिल ज़िले में है, ठीक है। और इसे जो है लद्दाख के द्वार के नाम से भी जाना जाता है। द्रास को किस नाम से जाना जाता है? तो लद्दाख के द्वार के नाम से भी जो इसे जाना जाता है। तो ये भी आपको याद रखना है। और विश्व का जो सबसे ठंडा स्थान कौन सा है ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है। तो विश्व का जो सबसे ठंडा स्थान है वो बखोयांसक है, ठीक है। मैं आपको लिख के बता देता हूँ, विश्व का जो सबसे ठंडा स्थान है वो बखोयांसक है, ठीक है। और ये बखोयांसक कहाँ पे है? तो ये साइबेरिया में है, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे दोस्तों कि इनमें से जो है कौन सा मानव शरीर का उत्सर्जन अंग है, ठीक है, यानी एक्सक्रा सॉरी एक्सक्रेटरी ऑर्गन है, ठीक है। तो मानव शरीर का जो उत्सर्जन अंग होता है वो त्वचा होता है। तो त्वचा जो है आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पे दोस्तों कि वेलांचनी वल वन में जो है कौन से वृक्ष पाए जाते हैं? तो देखिए ये जो वेलांचनी वन में जो है ये सुंदरी वृक्ष पाए जाते हैं। तो सुंदरी जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इतने सारे क्वेश्चन जो मैं आपको प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस को डिस्कस किया हूँ। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो दोस्तों तो वीडियो को जो है लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो आप मेरे टेलीग्राम पे जो है जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक मैं टेलीग्राम का लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। आप वहाँ से ईजिली जो है इन सारे क्वेश्चंस का पीडीएफ जो है वो प्राप्त कर सकते हैं। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करके जो है बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक thank you, all the best.